नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics लाइफ में। शुरू करते हैं JAMBU series की एक और धमाकेदार comics, Jambu the great. America ने भारत को सुपर कंप्यूटर देने से इनकार कर दिया। भारत के महान वैज्ञानिक डॉक्टर भाभा ने सुपर कंप्यूटर के बाप का आविष्कार कर डाला। अपने आविष्कार का नाम उन्होंने JAMBU रख दिया। अमेरिका ने जिंगारू से JAMBU और डॉक्टर भाभा को मार डालने का सौदा किया। जिंगारू ने चार गुंडे भेजे। उन्होंने डॉक्टर भाभा पर गोलियां चला दी। JAMBU ने तीन गुंडों की लाश के टुकड़ों से फर्श पर JAMBU लिखा। लाश के टुकड़ों का फोटो चौथे गुंडे को देता हुआ बोला, बहुत जल्दी मैं जिंगारू की भी यही हालत करूंगा। जख्मी डॉक्टर भाभा ने कहा कि वह उनका दिमाग निकालकर अपनी खोपड़ी में फिट कर ले। ऑपरेशन की विधि बताई। JAMBU ने डॉक्टर भाभा का दिमाग अपने सिर में फिट कर लिया। डॉक्टर भाभा की पत्नी सुषमा और बेटे बंटी को जब यह पता चला तो वे आश्चर्यचकित रह गए। JAMBU बंटी के साथ भारतीय सीक्रेट सर्विस के चीफ से मिलने आया। उन्हें बताया कि आंध्र प्रदेश में ज़बरदस्त तूफान आने वाला है, अतः वे ऐसा इंतजाम कर लें जिससे ज़्यादा जान माल का नुकसान न हो सके। JAMBU और बंटी वापस लौट रहे थे। जिंगारू के गुंडों ने हमला किया। JAMBU ने सबकी लाशें बिछा दी। गुल गपाड़ा नाम के इंस्पेक्टर ने उसे गिरफ्तार कर लिया। JAMBU ने गुल गपाड़ा को अपनी वास्तविकता बताई। गुल गपाड़ा ने फ़ोन पर सीक्रेट सर्विस के चीफ से बात की और JAMBU को छोड़ने के लिए तैयार हो गया। तभी थाने में जिंगारू का फ़ोन आया। उसने कहा, अगर JAMBU सुषमा को बचाना चाहता है तो वे जहांगीर होटल पहुंच जाए। जहांगीर होटल के तहखाने में JAMBU ने सुषमा को तेजाब के तालाब के ऊपर उल्टी लटकी पाया। मारे गुस्से के JAMBU का बुरा हाल हो गया। JAMBU एक ऐसे कमरे में कैद हो गया जिसकी गुरुत्वाकर्षण शक्ति जिंगारू ने खत्म कर रखी थी। अब JAMBU किसी तिनके की तरह हवा में तैर रहा था। अपनी इच्छा से वह जिस्म का कोई अंग नहीं हिला सकता था। अब आगे। जिंगारू ने कहा, हा हा हा, बेचारा सुपर कंप्यूटर का बाप कितना लाचार हो गया है। JAMBU बोला, ओह ओह, मेरे नकली फेफड़ों को ऑक्सीजन नहीं मिल रही है। जिंगारू, मुझे यहाँ से निकालो, नहीं तो मेरे टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे। जिंगारू ने कहा, यही तो मैं चाहता हूँ बेटे कि तेरे टुकड़े टुकड़े हो जाएं। JAMBU बोला, आह, बचाओ। जिंगारू ने कहा, अब तुझे दुनिया की कोई ताकत नहीं बचा सकती JAMBU लाल कचौड़ी मल। देखते ही देखते JAMBU के शरीर के टुकड़े टुकड़े होने लगे। जिंगारू बोला, अरे यह तो सचमुच टुकड़े टुकड़े हो गया, क्या चमत्कार है ये, क्या ये मर गया? जिंगारू ने अमेरिकियों से संबंध स्थापित किया। वह बोला, JAMBU खत्म हो गया है। अमेरिकी बोले, नहीं, वह इतनी आसानी से खत्म होने वाली चीज़ नहीं है। जिंगारू ने कहा, मेरा ख्याल है कि फेफड़े ठप हो जाने के कारण वह बेकार हो गया है, आखिर था तो एक कंप्यूटर ही। अमेरिकी ने कहा, हम अपने जासूसों को भेज रहे हैं, वे चेक करेंगे कि JAMBU खत्म हो गया है या नहीं। जिंगारू बोला, ओके सर, भेज दीजिए। उधर होटल जहांगीर के पास पहुंचे बंटी ने JAMBU से संपर्क स्थापित करने की कोशिश की। वह बोला, हेलो हेलो JAMBU, तुम बोल क्यों नहीं रहे? मैं बंटी हूँ, जवाब दो। बंटी ने सोचा, लगता है JAMBU किसी मुसीबत में फंस गया है, मैं क्या करूँ?
तभी उसने कुछ लोगों को होटल में घुसते हुए देखकर सोचा, ओह, दाल में कुछ काला नजर आता है, मुझे इन दो अमेरिकियों का पीछा करना चाहिए। जिंगारू का आदमी उनसे बोला, आइए बॉस आपका ही इंतज़ार कर रहे थे। वह अमेरिकी बोले, चलो। बंटी ने उनका पीछा किया और सोचने लगा, मैं भी तुम्हारा पीछा छोड़ने वाला नहीं हूँ बच्चों। ओह, ये तो नीचे जा रहे हैं, तो यह उन दोनों को नीचे छोड़ आया है। जा बच्चे, फूट यहाँ से। उनके जाने के बाद बंटी ने भी उनका पीछा शुरू किया। वे दोनों जिंगारू के पास पहुँचे और बोले, मेरा नाम रेनाल्ड है और ये अमेरिका के महान वैज्ञानिक डॉक्टर जोनाथन हैं। जिंगारू ने कहा, ओके, चेक कर लीजिए, वे रहे जम्बू के टुकड़े। रेनाल्ड ने कहा, कमरे की गुरुत्वाकर्षण शक्ति चालू कीजिए। जिंगारू बोला, जो आज्ञा। जम्बू के कमरे की गुरुत्वाकर्षण शक्ति चालू करो मिस्टर कंट्रोलर। मिस्टर कंट्रोलर ने कहा, यस सर। जम्बू के कमरे की गुरुत्वाकर्षण शक्ति चालू होते ही रेनाल्ड बोला, ओह, कोई हरकत नहीं। डॉक्टर जोनाथन ने कहा, मैं कमरे में जाकर उसे चेक करना चाहूँगा। रेनाल्ड ने कहा, कमरे में जाना खतरनाक हो सकता है डॉक्टर, अगर वह जिंदा हुआ तो संभालना मुश्किल हो जाएगा। डॉक्टर जोनाथन ने कहा, यह खतरा हमें उठाना ही होगा रेनाल्ड। रेनाल्ड बोला, मिस्टर जिंगारू, क्या कोई ऐसी तरकीब है जिससे कमरे में जाए बगैर पता लगाया जा सके कि जम्बू खत्म हो गया है या नहीं? जिंगारू ने कहा, हमारे पास सुषमा है, उसे मैंने तेजाब के तालाब के ऊपर लटका रखा है, जम्बू उसे किसी हालत में मरते नहीं देख सकता। रेनाल्ड ने कहा, वेरी गुड, यह तरकीब ठीक है। सुषमा को दिखाते हुए जिंगारू ने कहा, यह देखिए। रेनाल्ड बोला, तेजाब का तालाब कहाँ है? जिंगारू बोला, अभी दिखाता हूँ। जिंगारू ने कहा, हमारे मेहमानों को तेजाब का तालाब दिखाओ मिस्टर कंट्रोलर। कंट्रोलर ने कहा, ओके सर। उधर कंट्रोल रूम में बंटी कंट्रोलर को देख रहा था। सुषमा को देखते ही रेनाल्ड ने कहा, ओह मार्वलेस, क्या हमारी आवाज़ जम्बू तक पहुंच सकती है जिंगारू? जिंगारू ने कहा, जो कहना है माइक पर कहिए सर। रेनाल्ड ने कहा, हम जानते हैं मिस्टर जम्बू कि तुम खत्म नहीं हुए हो, कान खोलकर सुनो, हम सुषमा को तालाब में गिराने जा रहे हैं। मिस्टर जम्बू, हम तीन तक गिनेंगे, अगर तुम बोल पड़े तो सुषमा बच जाएगी, नहीं बोले तो तेजाब के तालाब में जा गिरेगी। जम्बू के जिस्म के टुकड़ों में कोई हरकत नहीं हुई। रेनाल्ड ने कहा, वन टू थ्री, और यह कहते ही सुषमा की जंजीरें धीरे धीरे टूटने लगी। सुषमा चिल्लाई, बचाओ बचाओ। अचानक तालाब के ऊपर फर्श फिक्स हो गया और सुषमा उस फर्श पर आ गिरी। जिंगारू ने कहा, ये क्या हरकत है कंट्रोलर, तुमने तालाब का ढक्कन क्यों बंद किया? कंट्रोलर बोला, ये मैंने नहीं, एक बच्चे ने किया है सर। जिंगारू ने कहा, तुम होश में हो? बंटी ने कंट्रोलर पर बंदूक तान दी और बोला, कंट्रोलर तो होश में आ चुका है, अब तुम भी होश में आ जाओ जिंगारू, जिसे तुम मारना चाहते हो वह मेरी माँ है।
जिंगारू सोचने लगा, ओह बंटी, ये यहाँ कैसे पहुँच गया? बंटी ने कहा, जिंगारू, अगर मम्मी को कुछ हो गया तो मैं तुम्हारे अड्डे को जलाकर राख कर दूंगा। जिंगारू ने कहा, अभी बताता हूँ बेटे कि मेरे अड्डे के अंदर मेरी उंगली के एक इशारे पर क्या हो सकता है। यह कहकर जिंगारू ने बंटी को एक मशीन में कैद कर लिया। बंटी बोला, बचाओ बचाओ। जिंगारू ने कहा, जिंगारू के अड्डे पर जिंगारू को मात देने चला था, अब देख मेरा अगला चमत्कार। रेनाल्ड बोला, ठहरो मिस्टर जिंगारू, हमारा लक्ष्य बंटी नहीं JAMBU है। डॉक्टर जोनाथन ने कहा, सुषमा तेजाब के तालाब में गिर रही थी, परंतु JAMBU के टुकड़ों में कोई हरकत नहीं हुई। इससे साबित होता है कि JAMBU मर चुका है। रेनाल्ड बोला, अब कमरे में जाने में कोई खतरा नहीं है। जिंगारू ने कहा, तो चलें? वह बोले, हाँ चलो। और तीनों JAMBU के कमरे में जाने के लिए रवाना हुए। तीनों कमरे में पहुंचकर JAMBU के टुकड़ों को ध्यानपूर्वक देखने लगे। अचानक चमत्कार हुआ और डॉक्टर जोनाथन को JAMBU के हाथ ने एक थप्पड़ मारा, रेनाल्ड को एक घूसा और जिंगारू को एक लात। देखते ही देखते JAMBU के शरीर के सारे टुकड़े हरकत में आ गए। JAMBU ने सभी बदमाशों को मार गिराया और बंटी और सुषमा को भी बचा लिया। JAMBU की भयानकता का तांडव नृत्य देखकर रेनाल्ड, जोनाथन और जिंगारू जान बचाकर भागे। जिंगारू के बटन दबाते ही एक दीवार सरक कर गैलरी का मुंह ढक देती है। एक बार फिर चमत्कार हुआ। JAMBU के जिस्म के टुकड़े एक एक करके जुड़ने लगे। तभी बंटी की आवाज़ आई, बचाओ बचाओ JAMBU. JAMBU ने अपनी तीसरी आंख खोली और बदमाशों को मार गिराया। सुषमा बेहोश हो गई। बंटी ने कहा, देखो JAMBU, मम्मी को क्या हुआ? JAMBU बोला, मैं आ रहा हूँ बंटी। JAMBU ने कहा, ओह मम्मी तो बेहोश है। तभी पुलिस वहां आ पहुंची। इंस्पेक्टर ने कहा, सब अपने अपने हथियार डाल दें, पुलिस ने अड्डे को चारों तरफ से घेर लिया है। JAMBU बोला, आओ इंस्पेक्टर, खेल खत्म हो चुका है, अब तो तुम्हें आना ही था। तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ। और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।